मोदी की आंधी में भाटी का बवंडर, क्या किस्मत देगी भाटी का साथ, या फिर दोहराया जाएगा इतिहास? क्या बाड़मेर सीट से भाटी गाड़ेंगे जीत के झंडे? क्या कहती है Ravindra Singh Bhati की राजनीतिक कुंडली? देखिए सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ KAVITA राणा। मेरे साथ मौजूद हैं Rajpurohit Madhur ji. मधुर जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
सादर नमस्कार।
इस चुनावी मौसम में आज हम एक ऐसी शख्सियत की कुंडली का विश्लेषण करने जा रहे हैं जिन्होंने 2019 में अमेठी से कमल खिलाने की कोशिश की थी और वो उस कोशिश में कामयाब भी हो पाई। बात हम कर रहे हैं अपनी कैबिनेट मंत्री स्मृति ईरानी की। जी हाँ, वही स्मृति ईरानी जिनकी पहचान घर घर में, आपने एक धारावाहिक जरूर देखा होगा, कभी सास भी कभी बहू थी, इससे वो पहचानी जाती थी। लेकिन जैसे ही साल 2003 में उन्होंने राजनीति में डेब्यू किया, हालांकि वो पहले पहला चुनाव उनका चांदनी चौक से था और कांग्रेसी प्रत्याशी कपिल सिब्बल से वो हार गई थी, लेकिन पार्टी की जिम्मेदारियों को संभालते संभालते जब 2014 में उन्हें भाजपा ने दोबारा टिकट दिया तो फिर से उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा अमेठी से, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। और फिर देखिए 2019 में उनकी मेहनत रंग लाई और अमेठी की जनता ने उन्हें जिता कर दिखाया और जो कांग्रेसियों का जो गढ़ था वहां पे स्मृति ईरानी कमल खिला पाने में कामयाब हो पाई। और अब जो कि देखिए फिर से 2019 के इसी लोकसभा चुनाव में स्मृति ईरानी को दोबारा से पार्टी की तरफ से टिकट मिला है। और सवाल उठता है कि लोग कहते हैं कि भाई 14 और 19 में तो मोदी लहर थी जिसमें स्मृति ईरानी का बेड़ा पार हो गया, लेकिन अब की बार क्या स्मृति ईरानी अपने दम पर अमेठी में कमल खिला पाने में कामयाब हो पाएगी? क्या अमेठी से हमेशा के लिए जो कांग्रेसियों का जो गढ़ अमेठी रहा है, क्या वहां पे उसे भाजपा का गढ़ बना देगी? इसी पर आज आइए चर्चा करते हैं Rajpurohit Madhur ji से। तो मधुर जी, सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी स्मृति ईरानी के इस वक्त पॉलिटिकल स्टार्स क्या कहते हैं?
स्मृति नाम से कुंभ राशि होगी। कुंभ राशि का जो है विशेष रूप से प्रभाव शनि से देखा जाता है।
जी।
कभी-कभी क्या होता है जीवन में आत्मविश्वास होना तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन अत्यधिक आत्मविश्वास होना बहुत ज़रूरी नहीं होता। मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस आपको कभी-कभी गर्त में ले जा करके डुबो देता है, फिर वहाँ से निकलना आपके लिए बहुत कठिन हो जाता है। इसलिए जीवन में ग्रहों के कारण से या फिर अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा निपुणता या कुशलता या फिर आपके ऊपर आधिकारिक कोई बल हो, किसी का हाथ हो, बॉस का हाथ हो, तो इन सब क्रियाकलात्मक स्थिति में आपको ओवर कॉन्फिडेंटल नहीं होना चाहिए, संयमित होना चाहिए। स्मृति ईरानी की जहाँ तक रही बात, स्मृति ईरानी नाम से कुंभ राशि के अंतर्गत अगर देखा जाए तो कुंभ राशि पर शनि का अभी परिवर्तन भी होने वाला है।
जी।
शनि अभी 2024 में अपने स्वराशि में विद्यमान रहेंगे। अब वहीं पर अगर देखा जाए कि शनि की परिस्थितियाँ राजयोग बना रही हैं कि नहीं बना रही हैं, यदि आप पिछली बार से सत्ता भोगी हैं तो सत्ता भोगी हैं तो शनि अपने आप में न्यायाधीश है। अगर आप जनता जनार्दन के साथ, अगर आप सत्ता के साथ जब जब अन्याय करेंगे, न्यायशील नहीं होंगे, तब तब कहीं ना कहीं शनि ही आपको जवाब देगा, जनमानस तो बाद में देगा।
जी। हम्म।
तो ऐसी परिस्थितियाँ दिखाई पड़ रही हैं। गुरु और मंगल, गुरु और मंगल के अत्यधिक बलिष्ठ होने के कारण से स्मृति ईरानी की जो कुंडली है वो बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंटल प्रदर्शित करती है। अभी यही बात मैं कह रहा था, सत्ता में आने के लिए ओवर कॉन्फिडेंस होना जरूरी है, आत्मविश्वास होना जरूरी है, लेकिन अत्यधिक आत्मविश्वास जनता से आपको अलग थलग कर देता है, फिर आप जमीनी लेवल पर नहीं जुड़ पाते। लेकिन सत्ता का एक ऐसा सिंबल है जिसपे साक्षात स्वयं नारायण और लक्ष्मी विराजमान होते हैं, कमल का पुष्प।
जी।
हालांकि सभी हैं, हाथ का पंजा हुआ और साइकिल हुआ आदि आदि, तो ऐसे में किसी देवी देवता से किसी सिंबल को जोड़ना, लेकिन देवताओं का जो प्रतीक माना जाता है उस प्रतीक के अंतर्गत यदि व्यक्ति को सहारा मिला है, छतरी मिली है, तो बेड़ा पार इस बार भी होना ही है। लेकिन परिस्थितियां थोड़ी सी गंभीर स्थिति में रहेंगी।
जी।
गंभीर है क्या? आप अपने विपक्षी दल को, आप अपने विरोधी दल को उतना ज्यादा जितना आप हल्के में लेकर के चल रहे हैं, ये आपके लिए कहीं ना कहीं निंदनीय कृत्य होगा, आपके लिए थोड़ा सा पीड़ात्मक स्थिति को उत्पन्न करेगा। तो ऐसे में अपने आप को थोड़ा सजगता और सहजता से, क्योंकि सहज होना जनमानस के लिए बहुत उत्तम होता है, और आप पब्लिक में अगर काम कर रहे हैं और अगर आपके अंदर सहजता नहीं है तो मीडिया आपको कितने समय तक उठा करके रखेगी।
जी।
उस चतुर्थ श्रेणी का बैठा हुआ जो जनमानस है, जो अमेठी जैसी पवित्र धरा, अमेठी का बहुत बड़ा इतिहास है अपने आप में, वो भले ही कांग्रेसियों का गढ़ रहा हो, कांग्रेसियों ने क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन अमेठी जैसी धरा पर चुनाव लड़ना और लड़ करके स्मृति जैसी ईरान, स्मृति ईरानी जैसी एक ऐसी सुंदर महिला, सुंदर का मतलब ये है जो तमाम प्रकार के दलदल से निकल करके आए, यानी कीचड़ में कमल का उदय होना, सुंदर का एक वास्तविक स्वरूप ये भी है।
हम्म।
तो ऐसी परिस्थिति में अगर वो 2019 के चुनाव में उन्होंने परचम लहराया था तो 2024 के चुनाव में भी वो परचम लहराएंगी। लेकिन मुझे लगता है किसी भी ऐसी चीज़ को, किसी भी ऐसे व्यक्ति को, किसी भी ऐसे बिंदु को बहुत ज़्यादा हल्के में लेकर के चलना उनके लिए थोड़ा कठिन साबित होगा। उसका कारण गुरु और मंगल की एक दशा, मंगल भूमिपुत्र माना जाता है, मंगल भूमि का, भूमि के कारण, जैसे हम हमने आपको यही बताया कि जमीनी लेवल पे आपको जुड़ना होगा। जब तक आप जमीन पे उतर करके उन जनमानस से नहीं जुड़ पाएंगे, वो चाहे लोकसभा का चुनाव हो चाहे विधानसभा का चुनाव हो, तो ऐसी परिस्थिति में कहीं ना कहीं देखा जाए तो मंगल आपको थोड़ा सा मंगल नीच की स्थिति में है, तो कुंभ कुंभ राशि का शनि और सूर्य की महादशा आना और ऐसे में गुरु और मंगल का एक साथ होना, तो गुरु आपके कॉन्फिडेंस लेवल को तो बढ़ा रहा है, लेकिन शनि न्यायाधीश है, इसलिए अपनी वाणी पर संयम रखते हुए आप अपने कार्य क्षेत्र में जमीनी लेवल पर अभी भी कुशलता से यदि कार्य करेंगी तो उसका बहुत ही अच्छा परिणाम होगा, सुखद परिणाम होगा।
जी। जी।
ऐसे में जो 24 के चुनाव का परिणाम है वो अमेठी की जनता तो जो कुछ जवाब देगी ही, लेकिन ज्योतिषीय गणना ये कहती है कि दोबारा से पुनः स्थापित होंगी वो।
चलिए, आपने तो भविष्यवाणी कर दी कि पुनः स्थापित होंगी और इसी के साथ मैं आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि अमेठी का एक लंबा इतिहास भी रहा है कि जिस प्रकार से ये सीट गांधी परिवार के हाथों में रही है, आपकी इंदिरा गांधी की रही है, फिर आगे राजीव गांधी की, क्योंकि रायबरेली और अमेठी को कांग्रेसियों का गढ़ हमेशा से माना गया।
हम्म, बिल्कुल, हाँ।
अब जो कि देखिए उम्मीद तो यही थी कि राहुल गांधी क्या पता पिछली बार यहाँ से चले गए तो अब की बार आएंगे, लेकिन नहीं, उन्होंने अमेठी इस बार भी नहीं उतरे और उन्होंने रायबरेली को चुना। मैं आपसे जानना चाहती हूँ क्या अब हम समझे कि अब जो आगे का जो दौर आएगा अमेठी भाजपाइयों का गढ़ बनने वाला है?
आ, कह सकते हैं इसको भी, ये पॉलिटिकल जवाब होगा अगर इसको दिया जाएगा तो जनता जनार्दन यही कहेगी कि पॉलिटिकल जवाब है।
हम्म।
लेकिन जो ज्योतिषीय गणना कहती है, देखिए जनता उसी की होती है जो राजा प्रजा की सुने। मुझे लगता है कि अगर आप राजस्व पद पर विराजमान हैं तो वहाँ की जनमानस की जो भावनाएं हैं उसको आहत ना होने दें। हम एक एक घर तो नहीं जा सकते, लेकिन हम जनसभा कर सकते हैं, हम जनसमूह कर सकते हैं, हम केंद्र पे जा सकते हैं।
जी। हम्म।
तो ऐसे में अगर वो कांग्रेसियों का किला था, एक गढ़ था, उसमें आपने अभेद्य अस्त्र जो चलाया और उसमें आपने विजय पाया, तो ऐसी वीरांगना परिस्थितियों में अगर आपको उस जनमानस में अपनी फिजा, अपनी पहचान और अपनी पार्टी की पहचान बनानी है, व्यक्तिगत लोगों से जुड़ना है, तो एक महिला से अच्छा, एक माँ से अच्छा कोई नहीं जान सकता, क्योंकि एक महिला के अंदर एक अंतर्वेदना जो छिपी होती है वो उन लोगों तक, वो उस पुरुष तक, वो उस व्यक्ति तक, उस बालक तक वो पहुंच जाती है, क्योंकि आंतरिक जो पीड़ा होती है वो माताओं से अच्छा, बहनों से अच्छा कोई नहीं जानता।
बिल्कुल।
तो एक महिला के लिए बहुत आसान कार्य है।
जी।
आने वाले समय में हर जगह कमल खिलेगा, क्योंकि मान सरोवर है, अमेठी एक सरोवर है, सरोवर में सदैव कमल खिलता रहता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है।
जी।
और सरोवर में कमल जब खिलता है तो हाथ के पंजे से ही निकाल करके ऊपर दिखाया जाता है, भगवान को चढ़ाया जाता है, तो नीचे से पंजा सपोर्ट करेगा, ऊपर कमल खिलता रहेगा।
हम्म।
तो ये परिस्थिति है। जब जब आप जनमानस के साथ खिलवाड़ करेंगे, जनता कहीं ना कहीं दूसरे राजा का चुनाव कर लेगी, नहीं तो चाणक्य जैसा कोई संत महात्मा आएगा।
बिल्कुल।
अमेठी पवित्र संतों की भी भूमि है, वहाँ अमेठी और प्रतापगढ़ एक ऐसी धरा है जहाँ से शंकराचार्यों की उत्पत्ति होती है, जहाँ से बड़े बड़े संत महात्माओं की उत्पत्ति होती है। तो संतों ने बहुत सारी सत्ता को बनाया है और बिगाड़ा है। जहाँ जहाँ विप्रों का, ब्राह्मणों का, संत महात्माओं का सम्मान नहीं होता, इस तरीके की मर्यादाएं खंडित होती हैं, वहां से वो सत्ता चली जाती है, वो चाहे किसी भी पार्टी की हो।
जी।
लेकिन अमेठी के चुनाव में इस बार कमल पुनः विजयी हो रहा है, ये यथार्थ सत्य है।
बिल्कुल। चलिए, तो ये देखिए हमने सिर्फ यहाँ पे जो उम्मीदवार हैं उनकी पॉलिटिकल कुंडली का एनालिसिस किया है। अब देखिए रिजल्ट क्या आता है वो तो जनता के हाथ में है, चार जून को मालूम होगा। लेकिन इसी के साथ मैं अपने दर्शकों को ये ज़रूर बता दूं, अगर आपको भी अपनी व्यक्तिगत कुंडली का विश्लेषण कराना, आपको जानना है कि आपके भाग्य के सितारे किस ओर आपको भविष्य में लेकर जा रहे हैं, तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर के जरिए आप Rajpurohit Madhur ji से डायरेक्ट सीधा संपर्क कर सकते हैं। इन्हें कॉल कीजिए और अपनी कुंडली बनवाइए। और इसी के साथ आपकी जो भी समस्या है जिसका निवारण आप ज्योतिष शास्त्र में ढूंढ रहे हैं तो उसका निवारण भी आपको यही मिल जाएगा। मुझे और राजपुरोहित जी को दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।